रामनगरी अयोध्या के सर्यू तट के किनारे स्थित प्रमुक नया घाट चोराहे का नाम अब लतामंगेशकर चौक हो चुका है। जिसे चोक के मध्य में स्थापित किये जाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ये 40 फीट लंबी वीना बनाई गई है। वीना का निर्मान कासे से हुआ है। वीना की नकाकाशी प्राचीन पददी पर की गई है। और इसका कुल वजन 14 टन है। दरसल चोराहे पर 45 डिगरी के एंगल पर वीना को खड़ा किया जाएगा। वीना में जमीन के निचले सपोर्ट पर मा लक्ष्मी और मा सरस्वती के चित्र बनाए गए है। वीना के उपरी हिस्से में मा सरस्वती का चित्र और उनके आसपास दो मोर आकर्शन का केंद्र होंगे। मैनेजिंग डिरेक्टर अनल सुतार ने कहा कि मा सरस्वती का चित्र कमल दल पर है। सूत्रों की मानू तो आगामी 26 सितंबर को इस चोराहे का निरिक्षन खुद वुख्य मंत्री करने पहुँच रही है। दिपोत्सव में लदा मंगेश कर चोक का उधगा टन सीम करेंगे। इसकी विश्यस्ता है एक तो यह ब्रॉंज का बना हुआ है कास्य का बना हुआ है। और आप देखेंगे जो बारा मीटर की है चालिस खुट की करीब लंबाही है इसकी और इसका वजन 14 टन है। और यह कभी एक महिने में हमने पूरी बनाई है जो कि रेकॉर्ड टाइम में हमें बनाने का मौका मिला। और अभी इसको लगाएंगे हम लोग अभी क्रेन की इंतिजाय कर रहे हैं। और इसमें अभी आप देखिए तो बहुत डिटेल में से डिजाइन और आपने पास देखा ही होगा तो बहुँत वेना के अंदर वह आमने बनाने की कोशिश कर रही है और हमारे इसाथ से बहुत अच्छी बनी है। इसमें लाइट साउंड कैसे फिक्ष होगा कैसे बजेगा अभी जो अभी जब देखने हैं फिके फुरारा सा बन रहा है इसके अंदर और कमल के फूल वर आएंगे लाइटिंग होगी और साउंड लाइट शो थोचा होगा इसके अंदर साउंड की टेस्टिंग कल हो गई है तो मेरे खिया से अभी जो इसकी थीम है वो मैंने अभी सुनी नहीं है पर अभी जैसी लगेगी तो पता चलेगा इसको बनाने में एक महा लगा एक महीने में बनाई है आपना है जी बहुत जल्दी मैं कॉस अभी नहीं बता पाऊंगा